नमस्कार, स्वागत है आपका Dream Talents की नई वीडियो में। ये पार्ट फोर है दिल्ली सल्तनत का। आज हम SAYYID DYNASTY के बारे में बात करेंगे। चौदह से चौदह सौ चौदह से लेके चौदह सौ इक्यावन तक SAYYID DYNASTY का समय था। SAYYID DYNASTY से पहले जो थी तुगलक डायनेस्टी, उस डायनेस्टी में क्या हुआ था? मंगोल का एक लीडर था जो हर जगह आक्रमण कर रहा था और अपना राज फैला रहा था और लूटपाट कर रहा था। उनका नाम था तैमूर। और तैमूर जी पहुँच गए थे दिल्ली सल्तनत में, क्योंकि दिल्ली सल्तनत बहुत ही रिच सल्तनत मानी जाती थी और ये तैमूर की सबसे बड़ी जीत मानी गई। इससे जो है तुगलक डायनेस्टी बहुत ही कमजोर पड़ गई और फिर कमान आ गई खजीर खान के हाथ में, जो कि तुगलक डायनेस्टी में एक अच्छी पोस्ट पे थे। अब जो है ये क्लेम करते थे कि ये जो है डिसेंडेंट है, एक उत्तराधिकारी है प्रॉफिट के, इस्लाम के जो प्रॉफिट थे उनके आगे डिसेंडेंट है, ये क्लेम किया करते थे वो। उन्होंने कभी भी कोई रॉयल टाइटल अपने आप को नहीं दिया। कुछ लोग कहते हैं कि वो तैमूर से डरते थे और इसीलिए उन्होंने ऐसा नहीं किया। अपने आप को वो रियात अल्लाह कहते थे। कॉइन्स भी नहीं बदले गए, कॉइन्स भी तैमूर के नाम पे चलते थे और या फिर वो तुगलक डायनेस्टी वाले पुराने कॉइन्स ही चला करते थे। SAYYID DYNASTY के दूसरे बड़े रूलर थे मुबारक शाह, जो 1421 से लेके 1434 तक उन्होंने राज किया था। इनसे जो पिछले वाले लीडर थे खजीर खान, उन्होंने क्या किया था, वो तैमूर के डर से उन्होंने अपने आप को कोई रॉयल टाइटल नहीं दिया या फिर अपने नाम पे कॉइन्स इशू नहीं किया, तैमूर के नाम पे ही कॉइन्स जो है चला करते थे। अब मुबारक शाह ने कॉइन्स भी इशू करवा दिए अपने नाम पे और अपने आप को एक रॉयल टाइटल दिया मुआजुद्दीन मुबारक शाह। वो काफी एक्सपेडिशंस के लिए जाने जाते थे और अपना किंगडम बढ़ाने के लिए उन्होंने मेवातिस, खतेहार और गंगेती दियोब एरिया में एक्सपेडिशंस करे। आ, उन्हें मरवा दिया गया नोबल्स के। नोबल्स कौन होते हैं? जो जाने माने अच्छे पोस्ट पे बैठे हुए लोग होते हैं जमाने के, उनको नोबल्स कहा जाता है। उनके द्वारा मरवा दिया गया। SAYYID DYNASTY के तीसरे रूलर मोहम्मद शाह 1434 से लेके 1443 तक इन्होंने राज किया। बहुत ही छोटे एरिया में राज किया और नोबल्स द्वारा मरवा दिए गए। कहते हैं कि ये बहुत ही असक्षम और वीक रूलर थे। आलम शाह ये SAYYID DYNASTY के आखिरी रूलर थे। 1443 से लेके चौदह सौ इक्यावन तक इन्होंने राज किया। कहते हैं कि ये बहुत ही कॉवर्ड थे, कॉवर्ड यानी कि डरपोक थे। आ, मतलब वो रिटायर भी बिल्कुल डरपोक के नाम से ही हुए, मतलब वर्ल्ड फेमस हो गए वो डरपोक के नाम से। बाद में उन्होंने लोधी डायनेस्टी को अपना सारा राजपाट दे दिया।
धन्यवाद। आशा करते हैं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर कोई भी चेंजेस चाहते हैं, कोई भी सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में लिख के हमें बताइए। धन्यवाद।